आज जम्मू युवा संगठ्षन जो है वो नॉन पोलिटिकल असोचेशन बनाई गई है इनसे बातचीत करते हैं कि कौन सर सबसे पहले आपका बहुत-बहुत स्वागत है सबसे पहले आप अपना नाम बताएं और बताएं कि इस जो आपने जम्मू युवा संगठ्षन बना कि हमारी यह जो organization है इसकी जो style of working रहेगी वो जितने भी जम्मू के साथ discrimination है जितने भी issues discrimination के साथ जुड़े हुए है इन issues के उपर spearhead करेगी और government को मजबूर किया जाएगा इस discrimination वो खतम करने के लिए जिस तरह से आप एक advocate हैं और क्या सब advocate आपके साथ मौजूद है यहां फिर कोई भी युवा जो है इस organization का हिस्सा बन सकता है नहीं मैंने पहले भी आपको बताया कि हम यह जो organization launch की है not as an advocate हमने यह नहीं launch की है इसमें यह students or youth से एक students or youth का एक गुलदस्ता है जिसको अब हमने explore करना है पूरे जम्मू प्रविंस के ओपर और मैं आपको बताना चाह जाता हूं हमारी जो organization है यह पूरे तरीके से जम्मू सेंट्रिक होगी और जम्मू सेंट्रिक इशूस ही इसमें उठाए जाएगे कि कि organization लोगों के साथ बनाई जाती है तो आज कितने लोगों ने इस जम्मू युवा संगर्जन को जाइन किया मैं आपको बताओं कि आपक जितने भी city के colleges हैं जितने भी तसीर लेवल पे हमारे लोग हैं उन सारों ने सहमेती दिखाई है और आज हमने ये organization लाँच की है within days ये full-fledged structure आपको दिखेगा इसका और उसी के साथ-साथ हमारा जो काम करने का जो सिलसला है वो within days शुरू होने वाला है मैं आपको बता दूं कि इनके साथ काफी colleges के students जो है वो हिस्सा लिया है मैं अपने cameraman से कहूंगी कि वो पीछे आपकी तरफ से क्या कुछ रहेगा सबसे पहले मैं आपको correct करूं कि यह हमारी कोई party नहीं बन रही है मैंने पहले भी आपको बताया this is a non-political organization और जो special क्या रहेगा वो मैं आपको यह बताऊं कि within days यह हम टोल प्लाजा का issue हम launch करने वाले हैं इसके against agitation इसी के साथ-साथ हमा करेंगे कि यह इन issues को resolve किया जाए जल्दी से जल्दी बहुत बहुत थन्यावाद तो दर्शे को मैं बता दूं कि आज जम्मू यूवा संगठन organization आज बनाई गई है और काफी यूवाओं ने इसमें जो हैसे जॉइन किया है और इनका कहना है कि हम जम्मू की आवाज बनकर जम्मू की जो भी परेशानिया फिलहाल के लिए जो जम्मू की सबसे बड़ी घर्माया हूं मसला टॉल प्लाजा उसके ओपर यह आवाज उठाएंगे और अपनी इनका कहना है कि हम पूरी कोशिश करेंगे कि जम्मू बासियों को पूरी तरह से जो भी फैसिलिटीज है व जम्मू नमस्कार